नमस्कार साथियों, मैं महावीर सिंह lab assistant आपका Rajasthan institute यूट्यूब चैनल पर स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। तो साथियों, राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर भर्ती का जो है रिजल्ट आ चुका है। फिजिकल के लिए क्वालिफाई अभ्यर्थियों के लिए बहुत बहुत बधाइयाँ। तो दोस्तों, इसमें Normalisation की प्रक्रिया अपनाई गई है। काफ़ी अभ्यर्थी इसमें चिंतित हैं कि वो जो है Normalisation के कारण फेल हो गए हैं, लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ, Normalisation में घटते जो है बहुत कम हैं और बढ़ने के ज़्यादा चांस रहते हैं। तो मैंने कई अभ्यर्थियों से, ऐसे अभ्यर्थियों से बात करी है जिन्होंने जो है काफ़ी बार ऐसी भर्तियों में भाग लिया था जिनका Normalisation हुआ है। जैसे कि रेलवे की काफ़ी भर्तियां हैं, दिल्ली पुलिस है और भी कई भर्तियां हैं जिनमें Normalisation अपनाया गया था। तो उनके अभ्यर्थियों से मैंने बात की है जो कि कई कई बार जो है उन्होंने एग्जाम दिए और Normalisation से वो गुजरे थे। तो उनका कहना है कि इसमें एक्यूरेसी देखी जाती है कि कितने क्वेश्चन किसने अटैम्प्ट किए हैं और कितने उनके गलत हैं, इसका भी इस पर फर्क पड़ता है Normalisation पर। उसकी वजह से जिसने जो है ज़्यादा नेगेटिव किए हैं तो उसके नंबर कम बढ़ते हैं और जिसने जो है ज़्यादा अटैम्प्ट किए हैं और ज़्यादा सही हैं उसके और नेगेटिव कम है तो उस चीज़ से उसको ज़्यादा फ़ायदा मिलता है, उस अभ्यर्थी को ज़्यादा फ़ायदा मिलता है Normalisation में। साथ में इसमें पेपर का लेवल भी देखा जाता है। तो इसमें मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कई बार मेरे जो दोस्त हैं उन्होंने ये एग्ज़ाम दिए हैं जिनमें Normalisation हुआ है, तो वो बता रहे हैं कि लगभग जो है आठ से दस नंबर भी उनके बढ़े थे। कई बार उनके जो है छः नंबर बढ़े थे, कई बार दस नंबर तक भी बढ़े, बारह नंबर भी बढ़े। एक अभ्यर्थी के जो है सोलह नंबर भी बढ़े थे। ये सोलह नंबर वाला तो मैंने खुद ने भी देखा है अभ्यर्थी, उसके नंबर मैंने देखे थे पहले, उसके जो थे छियासी नंबर थे, उसके बाद में उसके एक सौ एक भी हुए थे। तो मैं यही बताना चाहता हूँ कि इसमें Normalisation की प्रक्रिया में जो है कई चीज़ें देखी जाती है, एक्यूरेसी भी इसमें देखी जाती है, साथ में इसमें जो है आपके अटैम्प्ट भी देखे जाते हैं कि कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं और कितने इसमें जो है आपके नेगेटिव जा रहे हैं, तो ये बात भी इसमें देखी जाती है। तो आप जो है उसी हिसाब से जो है Normalisation को नहीं लगाएं कि पेपर का लेवल जो था उसके हिसाब से Normalisation होता है। Normalisation इसमें कई प्रकार से अपनाया जाता है, उस हिसाब से जो है आपके नंबर जो है इसमें घटे बहुत कम होते हैं। एक ऐसा भी अभ्यर्थी मिला है जिसका जो है Normalisation से केवल एक ही नंबर घटा था, तो उसने जो है कई बार एग्जाम दिया था कई भर्तियों का, तो वो बता रहा है कि Normalisation में घटते कम हैं और बढ़ते ज़्यादा हैं। उसका एक नंबर घटा था एक बार, एक बार तो हो सकता है कि वो एक नंबर जो उसका घटा था वो Normalisation से ना होकर उसका कोई क्वेश्चन गलत हो, उसका घट गया हो। लेकिन जो मैंने ज़्यादातर से बात करी है जिनका, जिन्होंने Normalisation वाली भर्तियों में भाग लिया था, वो बता रहे हैं कि इसमें जो है बढ़ने के चांस ज़्यादा रहते हैं। किसी के जो है ज़्यादा अटैम्प्ट किए हैं, ज़्यादा सही हैं तो उसके ज़्यादा बढ़ते हैं, और जिसने कटे ज़्यादा अटैम्प्ट किए हैं, नेगेटिव ज़्यादा है तो उसके नंबर कम बढ़ते हैं। तो इस प्रकार का फंडा इसमें होता है। साथ में पेपर का लेवल भी देखा जाता है, उस हिसाब से इसमें जोड़े जोड़े जाते हैं।
और दोस्तों जो है काफ़ी अभ्यर्थी ऐसे बोल रहे हैं कि उनके जो है नंबर ज़्यादा थे, लेकिन कट ऑफ से बहुत ज़्यादा नंबर थे, फिर भी फेल हुए हैं। तो मैं उनको बता देना चाहता हूँ, अपनी ओ एम आर सीट जो है मेरे मोबाइल नंबर पर आप सेंड कर दें, क्वेश्चन पेपर भी सेंड करते हैं तो आपका जो है पूरी तरीके से डिस्कशन किया जाएगा और जो है सभी अभ्यर्थियों के लिए जो है दिखाया जाएगा कि इसमें जो है कहाँ पर गलती हुई है आपकी। तो आप जो है इस बात के लिए चिंतित चिंतित नहीं रहें, आपको जो है आ, आपकी आरटीआई लगाकर भी जानकारी कर दी जाएगी, आप टेंशन नहीं लें। आ, आप केवल ओ एम आर सीट जो है मेरे मोबाइल नंबर पर भेज दें, साथ में आपका क्वेश्चन पेपर भी भेज दें। मैं आपका आपको जो है मोबाइल नंबर बता देता हूँ, आप नोट कर सकते हो, छियानवे चौंसठ उनतालीस साठ चौबीस, nine six six four three nine six zero two four. तो इस पर आप जो है व्हाट्सएप कर दें मेरे को ओ एम आर, और आपका एडमिट कार्ड भी मेरे को भेज दें, साथ में क्वेश्चन पेपर हो तो वो भी भेज दें। बाकी आपका जो है शिफ्ट कौन सी शिफ्ट में पेपर था ये मेरे को बता दें, तो आपका जो है मेरी टीम के द्वारा आपका पेपर का मिलान करवा दिया जाएगा। तो आप इस बात के लिए चिंतित नहीं रहें, आपको जो है पूरी प्रोसेस के बारे में जानकारी दी जाएगी, आपका किस कारण से जो है पेपर में आपकी गड़बड़ी हुई है या फिर आपसे जो है ओ एम आर में गलती हुई है, तो कोई ये कारण आपके हो सकते हैं। लेकिन इसमें ऐसा कोई गड़बड़ झाला नहीं हुआ है जैसा आप सोच रहे हैं कि जो है बोर्ड ने नंबर कम कर दिए हैं, ऐसा कुछ नहीं है। या तो आपसे सीरीज में गलती हुई होगी या फिर जो है आप जो है क्वेश्चन पेपर में आपने जो है मिलान सही तरह से नहीं किया होगा। हो सकता है आपसे आंसरों में टिक अलग लगे हों, ओ एम आर में आपका गलत भरा हो, उस चीज़ को भी आप मैच करें और उसके बाद जो है आपने नंबर जो है शेयर करें और कमेंट करके जो है आप किसी भी प्रकार की जानकारी ले सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।